जै जितवाहन भगवान की आप सभी को जीतिया वरत की बहुत बहुत बधाईयां सभी के बच्चों की रक्षा करें जितवाहन भगवान सबका सोभाग के भाग बनाए रखें यही कामना करते हुए जीतिया वरत की लोग कथाएं सुनाने जा रहे हूं नानी दादी जो अपनी बहु बेटी को सुनाती थी वही कथा आज हम आप लोगों को सुनाने जा रही हूं दो बहन की कथा है एक का नाम था सुखिया और दूसरे का नाम था दुखिया कथा बहुत सुन्दर है शुरू से अंद तक सुनियेगा तो जैब हो लेना दोस्तों मैं मन्जु कुमार अपने सिव परिवार चैनल में आप सब का दिल से स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप सब तो ये बताने के लिए कॉमेंट बॉक्स में जैब हो लेना जरूर लिखेगा तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो में जानेंगे सुख्या और दुख्या की केता तो सुनिए आप लो दो बहन थी, एक बहन का नाम था सुखिया और दूसरी बहन का नाम था दुखिया, दोनों के नाम के अनुसार ही था, सुखिया बहुत सुखी थी और दुखिया बहुत ही दुखी थी, सुखिया के पास बहुत धन दौलत था, लेकिन दुखिया के पास कुछ भी नहीं था, प्रन्तु सब होने के बाद भी सुखिया दिल से बहुत गरीब थी पर दुखिया दिल की अमिर थी सब की लिए उसकी दिल में प्यार था ममता था दोनों बहन एक ही गाओं में रहती थी दुखिया सुखिया के घर में जारू बरतन करती थी खाना बनाती थी और जो बचा हुआ बासी खाना होता था वो अपने घर ले जाती थी वही खाना खुद भी खाती थी और अपने बच्चों को भी खिलाती थी जीतिया व्रत का समय आया, दोनों बहन जीतिया व्रत करने की सोची, दोनों बहन को दोदो लड़का था दुखिया सुखिया के घर खाना बना रही थी चावल साफ की तो जो चावल का खुदी था यानि छोटा चावल का दाना वो और नोनी साग का डंटल अपने घर ले गई क्योंकि उस दिन वो बासी खाना नहीं खा सकती थी अपने घर जाकर दुखिया खुदी चावल और नोनी साग की डंटल की साग बना कर सब जगह चढ़ा कर खुद भी वही खाना खाई और अपने बच्चों को भी खिला कर सोनी चली गई आधी रात को दुखिया का दर्वाजा कोई खट खट आया दुखिया पूछी कौन है तो बाहर से आवाज आया हम है दर्वाजा खोलो दुखिया उठी और दर्वाजा खोली सामने एक बूढ़ी अम्मा खड़ी थी दुखिया बूढ़ी अम्मा से पूछी इतनी रात में क्या बात है अम्मा जो आप आई है हमारे यहाँ तब बूढ़ी अम्मा बोली बहुत जोड़ से मुझे भोख लगा है दुखिया आदर पुरवाग खुशी खुशी बूढ़ी अम्मा को घर के अंदर ले जाकर बिठ पर फिर दुखी होकर पूछी अम्मा हम खुदी का चावल और नोनी डंडी का साग वनाए है आप खाईएगा तब बूढ़ी अम्मा बोली हां में खा लूगी इसलिए कहते हैं रात में थोरा खाना जरूर बचा कर रखना चाहिए पूरा खाना रात में नहीं खतम करना चा नहीं दिखता है मैं इतनी रात को घर कैसे जाओंगी दुखिया बोली कोई बात नहीं है अम्मा आज आप मेरे घर में ही सो जाईए सुबा घर चले जाईएगा बोढ़ी अम्मा को दुखिया अच्छे से सुला कर अपने भी सोने चली गई जब थोड़ा समय बीता तब बो कोई लेटरिंग रूम नहीं है आप उस कोने में कर लिजे मैं सुबा साप कर दूंगी यह बोलकर दुखिया सोने चली गई बोढ़ी अम्मा फिर उस कोने से चिला कर बोलती है कि बेटा भर-भर करे या छर-छर करे दुखिया नींद में ही बोली अम्मा भर-भर कर दुखिया पूरे दिन मेहनत की थी बहुत ठक कर सो रही थी तो उसे नींद में ही बोल दिया अम्मा आप हमारे सर में ही हाथ पोच लिजे और जाकर सो जाईए दुखिया सुबा उठी तो उसको सब कुछ सपना जैसा लगा उसे लगा वो रात में सपना देखी थी पर जब वह नदी में नहाने गई और अपना बाल धोने लगी तो वहां मौझूद महिलाएं बोलने लगी बहन तुम्हारे बाल से तो सोना जैसा पानी निकल रहा है दुखिया भी देखी तब उसको याद आया अरे रात में जो हुआ था वो सपना नहीं हकीकत था दुखिया को या नहाऊंगी फिर वो दोड़ के घर गई घर जाकर देखी कि जगा जगा सोना का लेड रखा हुआ है बहुत सारा सोना का सिक्का भी घर में रखा था ये सब देखकर दुखिया खुश हो गई और जै चितवाहन बाबा जै चितवाहन बाबा बोलने लगी भगवान को जब जीतिया वुरत खतम हो गया, तब दुखिया अपनी लड़का को सुख्या के घर से तराजू लाने के लिए भेजी दुख्या का बेटा सुख्या के घर जाकर तराजू मांगा, बोला मौसी मा तराजू मांगी है दे दीजिये सुखिया पूछी क्या नापोगे तराजू से दुखिया का बेटा बोला मौसी मा सोना नापेगी दुखिया हस्ती हुए बोली खाने को दाना नहीं और सोना नापेगी दुखिया का बेटा बोला मौसी सच में मा सोना हिन आपने के लिए तराजू आप से मांगी है सुखिया को संधे हुआ तो उसने तराजू में थोड़ा लठा लगा दिया पीछे और तराजू दे दी जब तराजू वापस दुखिया का बेटा सोना नाप कर लाया, तो थोड़ा सोना का टुकड़ा तराजू के लठा में सटा हुआ था सुखिया सोचने लगी की दुखिया के पास सोना आया कहां से, वो तो बहुत गरीब है, चलो उसके घर जाकर पता करते हैं सुखिया दुखिया के घर जाकर पूछी कि तुम्हारे पास इतना सोना कहां से आया दुखिया सीधी साधी सच्ची मन की औरत थी वो सब बात विस्तार से सुखिया को बता दी सुखिया के मन में लालच आ गया सोचने लगी अरे दुखिया तो हमसे जादा अमिर हो गई अब हम भी अगले साल खुदी का चावल बनाएंगे और नोनी डंडी का साख बनाएंगे तब बूडी अम्मा हमारे घर भी आएंगी और हमको भी आसिरवात देंगी मेरे घर भी बहुत सारा सोना आएगा वो जीतिया वरत का इंतिजार करने लगी धीरे धीरे समय बीता गया जीतिया वरत का समय आया सुखिया चावल फटक कर खुदी चावल रखली और अच्छा चावल फेग दी नोनी साख का डंटी रखली और पूरा साख फेग दी इंतिजार करने लगी कि कब बुढ़ी अम्मा आएंगी सुखिया को नींद नहीं आ रहा था आधी रात को दर्वाजा खटखटाने की आवाज सुनकर सुखिया पुछी कौन है बुढ़ी अम्मा बोली मैं हूँ सुखिया दर्वाजा खुशी-खुशी खोली फिर सुखिया पूछी क्या वात है अम्मा आपको कुछ चाहिए तब बूढ़ी अम्मा बोली हमको भूख लगा है सुखिया बोली हाँ अम्मा आईए मैं आपको खाना देती हूँ और सुखिया खुदी का चावल और नोनी रंडी का साथ खाने को दे दी फिर अम्मा खाकर उसी तरह बोली रात में अपने घर कैसे जाएं हमको दिखता नहीं है सुख्या बोली मेरे घर सो जाईए सुबह घर चले जाईएगा बुढ़ी अम्मा को सुला कर सुख्या जोटमोट का सोने का नाटक कर रहे थी कि बुढ़ी अम्मा कुछ बोलेंगी थोड़ी देर के बाद उसी तरह बुढ़ी अम्मा बोली बेटा हमको लेटरिंग लगा है सुख्या खुश होकर बोली हाँ हाँ अम्मा आप कोने में कर लीजे हम सुबह साफ कर देंगे बुढ़ी अम्मा कोने में जाकर पुछी बेटा भर-भर करे या चर-चर करे अब सुखिया यहां ये बात भूल गई कि क्या बोले दुख्या क्या बोली थी भर-भर बोली थी या चर-चर बोली थी सुखिया बोली अम्मा चर-चर कर दीजे फिर बुढ़ी अम्मा आई और पूछी बेटा हाथ कहां पोछे सुखिया बोली मेरे सर में पोछ लीजिये बुढ़ी अम्मा उसकी सर में हाथ पोछ ली सुखिया बुढ़ी अम्मा से बोली अम्मा आप सो जाईए हम भी सो जाते हैं वैसे सुखिया को नींद तो नहीं आ रह उसे लग रहा था कि कब सुबह हो और कब हम सोना का लीड देखे अपने घर में लेकिन जब सुबह हुआ सुखिया देखी कि पूरे घर में लेटरिंग पड़ा हुआ है उसके बाल में भी लेटरिंग लगा हुआ है और पूरा घर बद्बू दे रहा है यह देखकर सुखिया को बहुत गुस्सा आ गया सुखिया दुखिया के पास गई और बोली अपना घर तुम सोने से भरली और मेरा घर गंदा कर दी तुम हम से जूठ बोली दुखिया सान्दी से पुछी कि क्या बात है हमको पूरी बात बताओ सुखिया बुड़ी अम्मा की पूरी बात बताई तब दुखिया बोली कि हम तो तुमको बोले थे भर-भर बोलना है तुम छर-छर क्यों बोली यहें पर तो तुम गलते कर दी तुमको भर-भर बोलना चाहिए लेकिन तुम छर-छर बोली फिर दुखिया बोली तुमको तो पता था कि बुढ़ी अम्मा के रूप में जित्वाहन भगवान आएंगे, हमको तो ये बात पता नहीं था कि बुढ़ी अम्मा के रूप में हमारे घर जित्वाहन बाबा आएंगे, हम वही खिलाएं जो हमारे घर बना था, पर तुम क्यों खुदी का चावल और नोनी डंडी का साग खिलाएं तुमको त तो अच्छा अच्छा खाना खिलाना चाहिए था, अच्छा से सेवा करना चाहिए था, तुमारे पास तो सब कुछ है, फिर भी खुदी का चावल और नोनी डंडी का साग खिलाई, तुम गलत की, तुमको ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुमने अपने घर आए भगवान का अ अच्छा लगा होगा तो सब बोलिये जै जित्वाहन बाबा की और जै भोले नात।